हाँ जी dear student, very very good evening, very very good evening. Voice check करिए, वॉइस क्लियर है? You are not audible. Check करते हैं, आ रही है वॉइस तो क्लियर, ओके। चलिए तो सर आ, सबसे पहले हम कुछ बातें कर लेते हैं क्योंकि आज तो सिर्फ इंट्रोडक्शन रहेगा। तो हमारा जो चैप्टर है, आ, मतलब सब्जेक्ट जो है, अब ये सब्जेक्ट कौन-कौन से बच्चों के पास है, कौन-कौन से बच्चे पढ़ते हैं, सभी का मैं एक बार डिटेल दे देता हूँ। वैसे सब्जेक्ट का नाम है हमारा फंडामेंटल्स ऑफ इन्वेस्टमेंट। इसको एक और नाम से जाना जाता है जनरली, एक और नाम से सेम ही है, बस थोड़ा सा कई बार बुक देखोगे तो नए नाम से दे देते हैं, that is investment management. Investment management, ठीक है, इसको इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट भी बोल देते हैं। सर फंडामेंटल इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है, सबसे पहले ये एक बार देखते हैं, फिर हमें ये एक सब्जेक्ट समझ में आएगा थोड़ा सा। What is the meaning of investment. जैसे मान लो आपके, आप घर में देखते हो नॉर्मली कि आपके पेरेंट्स भी इन्वेस्टमेंट करते हैं, इनफैक्ट आप में से भी कुछ बच्चे इन्वेस्टमेंट कर रहे होंगे। रिकॉर्डिंग लगाना भूल गए हैं, चलो लगा देते हैं, लगा दिया, ठीक है। आप में से कुछ इन स्टूडेंट भी इन्वेस्टमेंट करते होंगे। सर कैसे इन्वेस्टमेंट करते हैं? जैसे मान लो आपको पेरेंट्स ने हजार रुपए दिए, तो आप हजार के हजार रुपए बचा लोगे क्या? मान लेते हैं आपको पेरेंट्स ने हजार रुपए दिए कि एक काम करते हैं कि अभी मान लेते हैं कि दिवाली आ रही है, दिवाली पे कुछ पॉकेट खर्चे के लिए हजार दिए। पेरेंट्स ये मान के चल रहे हैं कि आप पूरे हजार खर्च कर दोगे, लेकिन नाउ आप हजार रुपए खर्च नहीं करोगे। इसमें से सपोज आपने आठ सौ रुपए क्या किया, खर्च कर दिए, आठ सौ रुपए आपने खर्च कर दिए, है ना, आठ सौ रुपए आपने खर्चा कर दिया, आपने दो सौ रुपए इसमें से बचा लिए, यानी आपकी जो जरूरत है वो आठ सौ रुपए में पूरी हो गई, तभी तो आपने दो सौ रुपए बचाए। अगर आपकी जरूरत आठ हजार रुपए में भी पूरी नहीं होती और तो आप किसी दोस्त से आपको उधार मांगना पड़ता। तो यानी जब आपके बेसिक नीड्स पूरी हो जाए, यानी आपकी जो मेजर जरूरत की चीजें हैं वो पूरी हो जाए, तब ये जो दो सौ रुपए है, आप इस दो सौ रुपए को सोचोगे कि इस दो सौ रुपए को हम किस तरीके से और मल्टीप्लाई करें, यानी हम इसे बैंक में रख दें।
नंबर वन, और बैंक में सेविंग अकाउंट में रख लेते हैं। नंबर दो, हम एक काम करते हैं यार, बैंक में ही रख देते हैं और इसको हम एफडी कर देते हैं, वहाँ ब्याज ज्यादा मिलेगा। नंबर तीन, हम इसको शेयर मार्केट में लगा देते हैं, यानी हम इसको इक्विटी में लगा देते हैं। नंबर चार, आप इसको डिबेंचर में लगा देते हैं हम इसको। नंबर छह, हम किसी अदर को इंटरेस्ट पे दे देते हैं, इंटरेस्ट पे हम किसी फ्रेंड को दे देते हैं, यार तू एक काम कर दो सौ रुपए ले, दो महीने बाद तेरे से ढाई सौ लूँगा, लेना है तो ले ले, नहीं लेना तो मत ले। यानी जो पैसे आपके थे वो आपकी जरूरत पूरे होने के बाद बचा, तो आप इसको कहीं ना कहीं लगाना चाहते हो, दैट इज कॉल्ड इन्वेस्टमेंट। इसको हम बोलते हैं इन्वेस्टमेंट। कोई भी ऐसा पर्सन नहीं है कि उसके बेसिक नीड्स पूरे नहीं हुए और आप इन्वेस्टमेंट करने चले जाओ। इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है हमारी सारी जरूरतें पूरे होने के बाद कुछ पैसे बच गए, उसको इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो उस इन्वेस्टमेंट को करने के क्या-क्या फंडामेंटल्स हैं, यानी आपको मैक्सिमम बेनिफिट कहाँ मिलेगा, वो हमें समझाया जाएगा इसके अंदर। बेसिकली ये सारे काम जो होते हैं ना, इंश्योरेंस कंपनी जो होती है वो करती है, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी या म्यूचुअल फंड कंपनी का काम क्या होता है, हम जब आगे पढ़ेंगे तो पता चलेगा हमें कि बेसिकली वो लोगों से पैसे लेके शेयर मार्केट में लगाती है। तो किस शेयर्स में पैसे लगाए जाएं या किस डिबेंचर में लगाए जाएं वो सीखेंगे। तो इसका नाम हमारा इन्वेस्टमेंट को मैनेज करना भी हो सकता है या इन्वेस्टमेंट को फंडामेंटल भी, मैनेजमेंट को ही फंडामेंटल बोला गया कि क्या-क्या आप किस तरीके से करोगे। सर ये सब्जेक्ट्स ना काफी सारे यूनिवर्सिटी में भी है, अलग-अलग नाम से है, मैंने बता दिया fundamental of investment और इन्वेस्टमेंट। अब सर इसको पाँच यूनिट में डिवाइड किया हुआ है टोटल। सर पाँच यूनिट किस किस में डिवाइड किया हुआ है, अगर मैंने पहले ही लिख लिया थोड़ा सा टाइम मतलब कि आपको समझ में आ जाए, पहले ही लिख लिया है मैंने। हालाँकि हर जगह पे यूनिट को अलग-अलग पार्ट में बांट देते हैं। जैसे आप यूनिट को जब कभी भी देखोगे ना तो थोड़ा सा समझ में नहीं आता यार लिखा क्या है इस यूनिट के अंदर, ठीक है ना, समझ में नहीं आता कि यूनिट में लिखा क्या है एक्चुअल में, थोड़ा सा क्लियरिटी नहीं मिल पाता कि क्या-क्या चैप्टर्स हैं। लेकिन उसी को मैंने क्या करा, हम इसको चैप्टर वाइज सीख लेंगे तो हमें क्लियरिटी मिल जाएगा और अच्छे से हम कर पाएँगे कि करना कैसे। तो सर मैं सीएमए कर रहा हूँ तो bcom के साथ, हाँ देखिए ये सब्जेक्ट्स ऐसा है कि आपके कब कब काम आ सकता है। आप फर्दर कोई भी स्टडी करते हैं bcom के बाद, चाहे आप एमकॉम करें, चाहे आप एमबीए करें, चाहे आप सीए सीएस कोई भी आगे फर्दर जाएँगे, इसके अंदर इस सब्जेक्ट्स का होना तय है, ये भी होगा। एक तरीके से मैं मान के चलता हूं कि ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट का एडवांस वर्जन है, यानी जो आपने फाइनेंशियल मैनेजमेंट अभी खत्म किया था वो फाइनेंशियल मैनेजमेंट आपका मान के चलो एक पार्ट था, दूसरा ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट का पार्ट है, तो दोनों को ऐड कर दें तो तब जाके पूरा का पूरा फाइनेंशियल मैनेजमेंट बन जाता है हमारा। फाइनेंशियल का मतलब पैसा, पैसे को मैनेज करना, उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एसेट से रिलेटेड और क्या कॉस्ट होगा उसी को हम आगे बढ़ा के fundamental of investment, मतलब इसके अंदर हमारे पास बेसिकली शेयर मार्केट की नॉलेज मिलेगी और डिबेंचर बॉन्ड यानी हमें कहां पैसे लगाने हैं इसकी जानकारी मिलेगी। फाइनेंशियल मैनेजमेंट में क्या था, हमारे पास पैसे थे, हम एसेट्स को खरीदे नहीं खरीदे, इस एसेट मतलब कि किस तरीके से हमें रिटर्न मिलेगा, पूरे फर्म की वैल्यूएशन कैसे निकालेंगे, वो चीजें सीख चुके हैं। उसके बाद ये है, हाँ मैं ये कह सकता हूँ जिसको फाइनेंशियल मैनेजमेंट नहीं है डायरेक्ट ये करेगा तो उसको थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है, हालांकि बाकी होगी नहीं। तो आप लोगों के रियल लाइफ में भी बहुत कनेक्टेड रहेगा, बैंकिंग के जॉब में बहुत काम आने वाला है ये चीजें। इसके अंदर कुछ ऐसे ऐसे टर्म्स आएंगे, ऐसे ऐसे वर्ड्स आएंगे जिसको आप समझोगे तो आपको थोड़ा बहुत पता चलेगा, जो मार्केट फाइनेंशियल टर्म्स सीखने को मिलेगा इसमें, ठीक है ना। मैं आपको कुछ स्टॉक मार्केट के लाइव भी बाय सेल करके दिखाऊंगा, किसी दिन मैं दिन में क्लास रखूंगा ट्रेडिंग आवर, क्योंकि स्टॉक मार्केट का ट्रेडिंग आवर होता है सवा नौ बजे, वैसे नौ बजे होता है, सवा नौ बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक का टाइम होता है, उसी बीच में मैं दिखा पाऊंगा। सर यूनिट नंबर फर्स्ट के अंदर क्या है सर, ये वाला पार्ट जो है आपका पूरा का पूरा थ्योरी का पार्ट है, ठीक है ना। ये वाला पार्ट पूरा थ्योरी है, ये वाला पार्ट भी आपका थ्योरी है, ये पार्ट आपका प्रैक्टिकल है और ये पार्ट आपका प्रैक्टिकल है। जैसे कि आपको पता है कि अगर नहीं भी पता तो जो हमारा यूनिट होते हैं ना, सभी यूनिट, अगर हमारा पेपर जो है 75 का है तो सभी यूनिट को 15 15 15 में बांट दिया जाएगा। अगर पेपर 90 का है तो सभी यूनिट को 18 18 18 में बांट दिया जाएगा। तो हम सीखेंगे analysis of risk of return या फिर पोर्टफोलियो का सिलेक्शन कैसे किया जाए। सर पोर्टफोलियो क्या होता है ये जब हम चैप्टर करेंगे तो हम अच्छे से डिटेल में पढ़ते जाएंगे। अभी कुछ मैंने यूनिट में कितने चैप्टर है, किस तरीके से करना है। इसके बाद फिक्स इनकम या वैल्यूएशन ऑफ यील्ड, तो ये जो सेकंड यूनिट है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चंस पूछे ही पूछे जाएंगे। इसके अंदर बॉन्ड का वैल्यूएशन है, इक्विटी का वैल्यूएशन है, काफी सारे वैल्यूएशन है। जैसे कि एफएम के अंदर सेकंड यूनिट इंपॉर्टेंट था, यहां भी ये यूनिट इंपॉर्टेंट है। इसमें सिर्फ एक ही चैप्टर है तो ऑब्वियस सी बात है लेंदी होगा ये। हाँ लेकिन एक चीज और बता दूं कि कुछ बच्चे ऐसा ना सोचे कि ट्वेल्थ के अंदर मेरा स्ट्रांग नहीं था, मेरा ग्रेजुएशन में स्ट्रांग नहीं था, इसका अकाउंट से कोई ज्यादा रिलेशन नहीं है, बहुत कम है। ये हमारे जनरल नॉलेज के बेस पे है, हमारे अपने आ, मान के चलो जो आप रियल लाइफ में करते हो वो चीजें यहाँ दिखेगा। थोड़ा बहुत इकोनॉमिक्स का यूज हो जाएगा, स्टैटिक्स का, कि एवरेज वगैरह कैसे निकाला जाए उसका यूज होगा थोड़ा बहुत, ठीक है।
इसके बाद है आपका इक्विटी एनालिसिस। इक्विटी को कैसे एनालिसिस करें? बाय एनालिसिस का मतलब यही है कि आपको एक शेयर दस रुपए का मिल रहा है, एक शेयर आपको बारह रुपए का मिल रहा है, तो आपको कौन सा शेयर खरीदना चाहिए? इक्विटी शेयर कौन सा खरीदना चाहिए, दस वाला या बारह वाला? तो ऐसा नहीं है कि दस वाला सस्ते वाला खरीद लो, आप उसके ऊपर रिटर्न भी काउंट करोगे। क्या पता इसके ऊपर जो बारह वाला है उसके ऊपर रिटर्न पांच रुपए मिल रहा है, इसके ऊपर रिटर्न तीन रुपए मिल रहा है। तो, तो आप बोलोगे भैया दस वाला खरीदने में तो नुकसान है, दस रुपए लेके मुझे तीन ही मिलेंगे, इससे अच्छा बारह रुपए लगा के हम पांच रुपए ले लें। तो कैसे एनालिसिस करोगे? एफिशिएंट मार्केट क्या होता है, मार्केट के अंदर क्या-क्या आपको चीजें ध्यान रखना चाहिए, वैल्यूएशन किस तरीके से इक्विटी का लगाया जाता है। थोड़ा बहुत टच पहले का है लेकिन कंप्लीटली न्यू है। अब पोर्टफोलियो का एनालिसिस कैसे कहते हैं? पोर्टफोलियो का मतलब क्या होता है, बेसिकली थोड़ा सा आइडिया दे दूं मैं। जैसे मेरे पास एक रिलायंस का शेयर है और एक मेरे पास टाटा का शेयर है और एक मेरे पास बजाज का शेयर है। मैं सारे शेयर्स को बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करूंगा, बैकग्राउंड से। इन सभी शेयर्स के एक मैंने ग्रुप बना लिया, तो that is called portfolio. Portfolio इसको क्या बोलते हैं हम? पोर्टफोलियो। पोर्टफोलियो का मतलब ही ये है कि बहुत सारा हमने ग्रुप बना लिया और ग्रुप बनाने के बाद एक शेयर्स रखा हुआ है। अगर कोई भी शेयर्स इसमें से कम परफॉर्मेंस कर रहा है तो उसको निकाल के बाहर कर देंगे और कोई शेयर अच्छा कर रहा है तो दूसरे को रिप्लेस करेंगे। हम सारी बातों को प्रैक्टिकली देखेंगे। अभी सिर्फ और सिर्फ सिलेबस का मैं थोड़ा सा इंफॉर्मेशन दे रहा हूं। इसके बाद आपका है पोर्टफोलियो परफॉर्मेंस। आपका एनालिसिस कर लिया, इन्वेस्टमेंट कर दिया, उसके बाद इसका परफॉर्मेंस क्या है और साथ के साथ म्यूचुअल फंड भी देखेंगे। तो nothing, portfolio is also called as a mutual fund. Mutual fund क्या होता है वो भी हम देखेंगे। इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट हमारा एक ये आ जाता है डेरिवेटिव। डेरिवेटिव को हम शेयर बाजार की दुनिया में एफएनओ के नाम से भी जानते हैं, फ्यूचर मार्केट के नाम से भी जानते हैं। इसके अंदर हमारे पास पैसे कम होते हैं लेकिन हम शेयर्स को जल्दी ज्यादा खरीद सकते हैं, लेकिन अपने मन चाहे टाइम तक इसको होल्ड नहीं कर सकते, हम इसे हर बार रोल ओवर करना पड़ता है। इन्वेस्टर का क्या-क्या प्रोटेक्शन है, यानी सेबी की बात वही बात आ जाएगी कि भाई सेबी ने क्या-क्या चीजें की हैं, वो बेसिकली ये वाला पार्ट थोड़ा सा थ्योरेटिकल हो जाएगा। बीइंग मैं बताऊं शेयर मार्केट में मैं 2008 से, मैंने शेयर मार्केट के अंदर 2008 से मैं सारी चीजें रिसर्च करता रहा हूं कि क्या शेयर्स है, मतलब कि एक तरीके से बोलते हैं कि यार तेरे को स्टॉक मार्केट आता है क्या, तेरे को स्टॉक मार्केट पता है कैसे इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो मैं 2008 से इसमें कनेक्टेड हूं, लेकिन मैं अपनी इन्वेस्टमेंट की बात करूं तो मैं कभी इन्वेस्टमेंट किया करता था, अब मेरा कोई भी ऐसा नहीं है कि मैं इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं यहाँ पे। डिपेंड, मैंने कहा ना इन्वेस्टमेंट तो मैं तब करूंगा ना जब मेरे पास एक्स्ट्रा पैसे बचेंगे, तो अभी एक्स्ट्रा पैसे नहीं है तो इस वजह से मेरी कोई इन्वेस्टमेंट नहीं है। लेकिन हाँ, हर एक इन्वेस्टमेंट को, हर एक मार्केट को मैंने वो भी शेयर मार्केट के दिन देखे हैं। आज तो निफ्टी लगभग बाईस तेईस हजार पे है, मैंने निफ्टी को बाईस सौ रुपए में भी देखा है, बाईस सौ पॉइंट यानी दस गुना। सेंसेक्स को मैंने छह सात हजार पॉइंट में भी देखा है। रिलायंस के शेयर्स आज भले ही चार हजार आपको दिखेगा, लेकिन मैंने इसको आपको तीन सौ रुपए में भी देखा हुआ है। तो मैं वो सारी जर्नी और कैसे कैसे होता है शेयर मार्केट, कैसे फ्लक्चुएशन होता है, इस पे कैसे कैसे इम्पैक्ट्स पड़ते हैं, तो उन चीजों को कोऑर्डिनेट करके हम पढ़ते जाएँगे और फिर हम समझेंगे। तो ये पूरा का पूरा ओवरऑल हमारा क्या है, पाँच के पाँच यूनिट है। इसमें से ये वाला चैप्टर थ्योरेटिकल है, बाकी सभी के सभी आपके प्रैक्टिकल है। यूनिट वन में से लगभग लगभग दो चैप्टर आपके थ्योरी हो जाएँगे, वो भी बेसिक बेसिक सी चीजें हैं, आप पढ़ोगे तो समझ में आ जाएगा। हम पहले जो चैप्टर स्टार्ट करेंगे ना, हालाँकि हम आज तो स्टार्ट नहीं कर रहे हैं पहला चैप्टर, पहला चैप्टर जो मैं स्टार्ट करूँगा छोटा सा चैप्टर है, ये वाला चैप्टर स्टार्ट करूँगा थर्ड। और थर्ड चैप्टर स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा मैं स्टॉक मार्केट के बारे में आपको बैकग्राउंड दूँगा, उसके बाद हम अगली क्लास के अंदर स्टार्ट करेंगे थर्ड चैप्टर। तो बस ये सारा का सारा हमारा रहेगा foi का प्लानिंग। कैसे कैसे क्लासेस होगी नहीं होगी, आप जैसे कि क्लास में हो ही, तो हम जो बात करें fundamental of investment, sir क्या ये बड़ा है हमारा, तो मैं कहूँगा जितना फाइनेंशियल मैनेजमेंट का सिलेबस था उतना ही इसका सिलेबस है। तो आप अगर नोटिस करेंगे तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट का भी इतना बड़ा सिलेबस नहीं था, तो इसका भी इतना बड़ा सिलेबस नहीं होगा। बुक्स वगैरह सारी चीजें मैं बता देता हूँ। सर जो foi की मेरी क्लास रहेगी that is M W F, M W F रहेगा आपका सेवन टू एट, ठीक है, M W F seven to eight. Sir book कौन से लेने, इसकी दो बुक आती है मेनली, एक है वनीता त्रिपाठी, एक है आरपी रस्तोगी। अभी बुक का मैं फाइनल नहीं बता रहा, ये दो बुक हैं जो पॉपुलर हैं। आपके कॉलेज में किसी ने लगवाया हो तो बताइए मुझे, आप कॉलेज जा रहे हैं, बहुत सारे बच्चे तो बोल रहे हैं कॉलेज में बहुत सारे चैप्टर हो गए हैं, बताइए आपके कॉलेज में कौन सा बुक रिकमेंडेशन किया गया है। और हाँ, इंटरनल में जो भी आपके चैप्टर्स होंगे, जैसे प्री रिकॉर्डेड मिल जाते थे, इस बार थोड़े से कम चांस है कि प्री रिकॉर्डेड मिलेंगे आपको। टेन ईयर शब्दार्थ की मिल जाएगी आपको अवेलेबल अभी, लेकिन उसके अंदर डले नहीं है पेपर। विनीता त्रिपाठी, विनीता त्रिपाठी, विनीता त्रिपाठी, ठीक है। देखो ज्यादातर मेजोरिटी बच्चों का जो आंसर आ रहा है तो वनीता त्रिपाठी है, कुछ बच्चे आरपी रस्तोगी कह रहे हैं, लेकिन जो मैं क्वेश्चंस कराऊँगा मिक्स करके कराऊँगा, तो आप सब ये बुक खरीद सकते हैं, वनीता त्रिपाठी एक बार को ये बुक आप खरीद सकते हैं ज्यादा कॉलेज में। आरपी रस्तोगी का जो बुक है, मैं दोनों, मेरे पास बुक तो दोनों अवेलेबल है। देखिए मेरे पास थोड़ी सी पुरानी बुक है, दैट इज ये जो बुक देख रहे होंगे ये टेक्समैन की है, ये है वनीता त्रिपाठी टेक्समैन की, ठीक है ना। और दूसरा आरपी रस्तोगी का थोड़ा सा बुक का नाम बदला हुआ है, दैट इज इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट के नाम से आता है ये, और ये है हमारा आरपी रस्तोगी। दोनों ही बेसिकली आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि कॉन्सेप्ट क्या है नहीं है। तो मैं आप सभी बच्चों को सजेस्ट, अब बच्चे बोल रहे हैं तो वनीता त्रिपाठी ले लीजिए, उसी के सारे क्वेश्चंस को बेस मान के करेंगे, और फिर टेन ईयर तो करना ही है, टेन ईयर तो आपका अलग ही होना है सारा का सारा। ओपन लर्निंग से पीडीएफ देखो, अभी कोई किसी बुक का मेरे पास अवेलेबल नहीं है, पहले भी अवेलेबल नहीं था। जनरली हमारे सारे के सारे सब्जेक्ट्स जो बुक से पढ़ो तो ज्यादा बेटर है, ठीक है ना। फाइनेंशियल मैनेजमेंट अगर जिस बच्चे ने बुक लिया होगा उनका पेपर और अच्छा गया होगा, क्योंकि पेपर फाइनेंशियल मैनेजमेंट के इतने टफ नहीं आए थे जितने के बच्चे प्रैक्टिस भी करके गए। कुछ बच्चों का कहना था सर हमने तो बहुत सारा प्रैक्टिस किया लेकिन पेपर थोड़ा ईजी रह गया। कुछ एक क्वेश्चन तो देखो हर पेपर में रहता है ऊपर नीचे। आपका डाउट का क्या रहेगा, चलिए डाउट के लिए अभी कोई नंबर नहीं है, मैं एक नंबर अलॉट करूँगा डाउट के लिए, कंटेंट के लिए भी एक नंबर न्यू नंबर अलॉट होगा। पुराने वाले नंबर हर बार हम डाउट के क्या करते हैं, चेंज कर देते हैं। इसके बाद कंप्लेंट का नंबर एक न्यू नंबर अलॉट हो जाएगा, ये सारे के सारे आपको न्यू नंबर मिल जाएँगे और उसके हिसाब से रहेगा। मैंने अपनी क्लासेस का टाइम बता दिया सात से आठ, जरूरत पड़ेगी तो हम रेगुलर क्लास भी ले सकते हैं। हमारा सिलेबस बहुत ज्यादा नहीं है। हमारा एग्जाम का जो कैलेंडर आया हुआ है वो आया हुआ है फिफ्टीन मई से, आपका फिफ्टीन मई से एग्जाम होगा, जिसका सॉरी एटीन मई से कैलेंडर आया हुआ है, तो हम मान के चलते हैं कि हम आ, मार्च एंड या अप्रैल के मिड में सिलेबस खत्म कर पाएँगे। अप्रैल पंद्रह तक आप मान के चलो, या मार्च में सिलेबस खत्म कर देंगे। और एक चीज और मैं कहना चाहूँगा, देखो ये सारे हैं छोटे-छोटे चैप्टर, तो जैसे मुझे अभी कुछ टाइम मिल सकता है बीच में, तो कुछ एक चैप्टर में प्री रिकॉर्डिंग, मतलब प्री रिकॉर्डेड मतलब जो खाली समय बचेगा मैं रिकॉर्ड करके फोल्डर में एक साथ ही अपलोड कर दिया करूँगा, जिसको आप देख सकते हो चाहो तो। चलिए आप सभी बच्चों के जो जो डाउट्स हैं, क्या क्या पूछना चाह रहे हैं वो देख लेते हैं। हाँ, फ्यूचर एंड ऑप्शन ठीक है, होता है, कॉल पुट ऑप्शन होता है, इसके अंदर सारी चीजों का डिस्कशन करेंगे। एसएल वाली विनीता त्रिपाठी ले लो, वनीता त्रिपाठी सभी बच्चे, वनीता त्रिपाठी ओल्ड बुक भी ले सकते हैं आप, कितनी भी पुरानी बुक हो फर्क नहीं पड़ता। रीजन भी क्योंकि इसमें सिलेबस में कभी चेंज नहीं आता, कोई ऐसा अपडेट नहीं है।
वैसे तो मैं चाह रहा था कि आज चैप्टर स्टार्ट कर दें थर्ड, मैंने स्लाइड भी लगा लिया था ऑल्दो, बट कोई बात नहीं, हम अगली क्लास के अंदर थोड़े अच्छे से करेंगे इसको। मैंने इलिस्ट्रेशन वगैरह सब चीज लगा लिया था कि हम इस तरीके से करेंगे, बट अगली क्लास में शुरू से करेंगे ना तो बेटर रहेगा। अभी बीच में जैसे सिलेबस हुआ फिर बीच में छूट जाता है ना तो मजा सा नहीं आता। तो आप एक बार रजिस्टर न्यू एकदम बढ़िया से लगा के ये आप नोट कर लीजिए। हाँ, आपके यूनिट में कुछ ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन इतने चैप्टर में आपके पूरा का पूरा सिलेबस कवर हो जाता है। ये सेमेस्टर 4 bcom ऑनर्स में भी है, इन्वेस्टमेंट मैनेजमेंट के नाम से।